Hello friends, welcome to our channel Erick computer. मेरा नाम है vipin giri। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इस video में windows 11 के बारे में। Windows 11 को कैसे हम ऑफिशियली उसकी आईएसओ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं और उसको बूटेबल बनाकर अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं। आपके पास लैपटॉप हो या डेस्कटॉप, प्रोसेस सेम ही रहेगा। तो चलिए इस video में देखते हैं। Windows 11 install करने के लिए हमें तीन टूल चाहिए। सबसे पहले हमें चाहिए Windows 11 की एक आईएसओ फाइल, उसके बाद हमें Windows 11 को बूटेबल बनाने के लिए एक टूल चाहिए रूफस, और उसके बाद हमें चाहिए नंबर तीन पर एक एट जी बी की पेन ड्राइव। यहाँ पर हम अपना गूगल क्रोम वेब ब्राउज़र पर जाएंगे। गूगल क्रोम के वेब ब्राउज़र को ओपन करेंगे। यहाँ पर टाइप करेंगे Windows 11। आप देख सकते हैं यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। इस वेबसाइट पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक PC health check, PC health check के नाम से एक टूल दिया हुआ है, जिसकी मदद से हम ये जान सकते हैं कि हमारा सिस्टम Windows 11 के लिए कंफर्टेबल है या नहीं। तो आइए सबसे पहले हम यही चेक कर लेते हैं कि ये सिस्टम जिस पे हम Windows 11 install करने वाले हैं Windows 11 के लिए कंफर्टेबल है या नहीं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड पीसी हेल्थ चेक का ऐप आया है। मैं जस्ट इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। ऐप डाउनलोड हो चुका है। इसको जस्ट अब हम रन कर देते हैं, यानी कि हम सिस्टम में इंस्टॉल करते हैं। रन होने के बाद ये सिस्टम को चेक करेगा कि हमारा सिस्टम Windows 11 के लिए कंफर्टेबल है नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं चेक नाउ, तो मैं इस पर जस्ट क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि जो मेरा सिस्टम है Windows 11 की रिक्वायरमेंट को पूरा नहीं करता। तो कैसे हम रिक्वायरमेंट पूरी ना होने के बाद भी अपने सिस्टम में Windows 11 install करेंगे, या जो सिस्टम Windows 11 के लिए कंफर्टेबल है उनमें भी कैसे Windows 11 install कर देंगे। तो प्रोसेस सेम है, बट पेन ड्राइव बूटेबल बनाने का तरीका अलग-अलग है। तो इस video को ज़रा भी स्किप ना कीजिए, कहीं आपसे कोई ऑप्शन मिस ना हो जाए। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं Windows 11 की आईएसओ फाइल को डाउनलोड करने के लिए। तो अगेन हम वापस आते हैं अपने गूगल क्रोम पर। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ जो मेरे सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन है वो है I three second generation आठ जी बी रैम। तो अब हम चलते हैं वापस गूगल क्रोम पर। तो वापस हम आते हैं अपने वेब ब्राउज़र पर गूगल क्रोम के। आप देख सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट के यहाँ पे एक दूसरा सेकंड ऑप्शन है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है क्रिएट डाउनलोड इंस्टॉलेशन मीडिया। तो यहाँ पर हम एक टूल डाउनलोड कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से, जो हमारा एक पेन ड्राइव को बूटेबल बना सकता है। तो मैं डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ये टूल डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। इस टूल को मैं रन करता हूँ।
By default language English selected रहने देते हैं, देन नेक्स्ट करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर दो ऑप्शन आ रहे हैं, यूएसबी इंस्टॉलेशन और एक आईएसओ फाइल का। फर्स्ट जो ऑप्शन है यूएसबी का, आप डायरेक्टली इसमें एक एट जी बी की पेन ड्राइव लगाकर जस्ट नेक्स्ट करेंगे तो आपकी पेन ड्राइव डायरेक्टली ही बूटेबल बननी स्टार्ट हो जाएगी। दूसरे ऑप्शन में आप इसकी आईएसओ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। जिनका सिस्टम विंडो 11 कंफर्टेबल नहीं है वो इस ऑप्शन को ट्राई ना करें, क्योंकि उसमें आपका विंडो 11 इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। ये ऑप्शन उन लोगों के लिए जिनका विंडो 11 कंफर्टेबल है। तो अभी इस ऑप्शन को जस्ट मैं क्लोज़ कर देता हूँ। अब वापस चलते हैं अपने आईएसओ फाइल को डाउनलोड करने पर। तो यहाँ आप देख सकते हैं नीचे तीसरा ऑप्शन आया हुआ है, डाउनलोड आईएसओ डिस्क इमेज। तो जस्ट आप देख सकते हैं यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे मल्टी लैंग्वेज विंडो 11 की, डाउनलोड नाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर सिलेक्ट लैंग्वेज लैंग्वेज के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट हम इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट को सिलेक्ट करेंगे, देन कंफर्म पे क्लिक करेंगे। इसके बाद 64 बिट डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा फाइल आईएसओ फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। फिलहाल मैं इस ऑप्शन को क्लोज़ कर देता हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी आईएसओ फाइल को डाउनलोड कर चुका हूँ। तो चलिए हैं अपनी अब फाइल की तरफ, इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। आईएसओ फाइल को मैंने डी ड्राइव में कॉपी कर रखा है, आप देख सकते हैं। इसके बाद चलते हैं अपने बूटेबल सॉफ्टवेयर की तरफ, जिससे हम अपनी आईएसओ फाइल को बूटेबल बनाएंगे पेन ड्राइव में। तो जस्ट गूगल पे आते हैं, यहाँ पर टाइप करते हैं Rufus, R U F U S, Rufus. आप देख सकते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आ गई। जस्ट हमें इस पर क्लिक करना है। अगर आपका विंडो 11 कंफर्टेबल है तो आप लेटेस्ट सॉफ्टवेयर के थ्रू बूटेबल बना सकते हैं, बट हमें जो विंडो 11 इंस्टॉल करनी है वो उस सिस्टम पे इंस्टॉल करनी है जो कंफर्टेबल नहीं है। तो आप इसके ओल्डर वर्जन पे क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ओल्डर वर्जन का ऑप्शन आ रहा है। जस्ट हम इसे ओल्डर वर्जन पे क्लिक करेंगे तो हमें जो वर्जन इंस्टॉल करना है वो है हमारा रूफस 3.17.exe। तो देखते हैं कहाँ पर है हमारा 3.17.exe। जी ये रहा। जस्ट हम इस पर क्लिक करेंगे, हमारा रूफस सॉफ्टवेयर डाउनलोड डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। सॉफ्टवेयर हमारा सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका है। इस सॉफ्टवेयर को भी हम यहाँ से कॉपी करके डी ड्राइव में ही कर लेंगे ताकि दोनों ही सॉफ्टवेयर हमारे एक जगह पर रहें। आप देख सकते हैं हमारे डी ड्राइव में आईएसओ फाइल और रूफस दोनों कॉपी हो चुके हैं। अब हमें तीसरा ऑप्शन यूज़ करना है, यानी कि हमें एक एट जी बी की पेन ड्राइव सिस्टम में इंसर्ट करनी है। तो अभी मैं एट जी बी की पेन ड्राइव सिस्टम में लगाता हूँ। आप देख सकते हैं सिस्टम में एट जी बी की पेन ड्राइव शो हो चुकी है। इसके बाद हम रूफस पर राइट क्लिक करेंगे, सेलेक्ट करके run as a administrator open करेंगे।
यहाँ पर रूफस हमारा ओपन हो चुका है। सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम अपनी आईएसओ फाइल को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, जो हमने विंडो 11 की आईएसओ फाइल को डाउनलोड किया है। उसको जस्ट सेलेक्ट कर कर ओपन करेंगे। आईएसओ फाइल यहाँ पर सिलेक्ट हो चुकी है। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे नीचे इमेज ऑप्शन, इमेज ऑप्शन में जो ऑप्शन अभी सिलेक्टेड है by default standard Windows 11 installation TPM 2.0 with secure boot. By default इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर कर अगर हम अपनी पेन ड्राइव को बूटेबल बनाएंगे तो ये बूटेबल पेन ड्राइव सिर्फ सपोर्टेड सिस्टम पर ही वर्क करेगी। बट चूंकि हमारा सिस्टम अनसपोर्टेड विंडो 11 के लिए है तो यहाँ पर हम दूसरे ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे जिससे हमारी पेन ड्राइव उन सिस्टम के लिए भी रेडी हो जाए जो विंडो 11 को सपोर्ट ना करे। तो यहाँ पर हम इमेज ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे extend Windows 11 installation no TPM no secure boot. और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक नीचे पार्टीशन स्कीम है, यहाँ पर दो ऑप्शन है, एमबीआर और जीपीटी। तो इन ऑप्शन को सिलेक्ट करने से पहले आप अपने सिस्टम का ड्राइव का पार्टीशन स्कीम देखिए कि आपके सिस्टम की ड्राइव स्कीम कौन। तो यहाँ पर हम दिस पीसी पर राइट क्लिक करेंगे, मैनेज के ऑप्शन पे जाएंगे, उसके बाद डिवाइस मैनेजर पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो हमारी ड्राइव इंस्टॉल्ड है, अभी मेरे सिस्टम में एक एसएसडी इंस्टॉल्ड है, उस ड्राइव पर हम क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। यहाँ पर हम वॉल्यूम वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर पार्टीशन टेबल स्टाइल जो है इस वक्त इसमें एमबीआर सिलेक्टेड है। तो हम जो अपनी पेन ड्राइव क्रिएट करेंगे वो एमबीआर पार्टीशन स्टाइल में क्रिएट करेंगे। अगर आपके सिस्टम में यहाँ पर पार्टीशन, अ, स्टाइल जीपीटी है तो आपको जीपीटी में इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो फिलहाल मैं अभी अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग करता हूँ, जिससे कि मुझे अपना डी ड्राइव का डाटा भी सेव रखना है। तो यहाँ पर हमने चेक कर लिया है कि मेरे सिस्टम का जो पार्टीशन स्टाइल है वो एमबीआर में है। तो यहाँ पर हम एमबीआर को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जस्ट हम स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद हमारी पेन ड्राइव बूटेबल बननी स्टार्ट हो जाएगी। तो इसको मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी पेन ड्राइव बूटेबल बननी स्टार्ट हो गई। इसमें 10 से 15 मिनट का टाइम लग सकता है अकॉर्डिंग आपके सिस्टम की स्पीड के। तो यहाँ पर हमारी पेन ड्राइव बनकर रेडी हो चुकी है। इसको जस्ट मैं क्लोज़ कर देता हूँ।
आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे सिस्टम में पेन ड्राइव बनकर क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पर हम अपने सिस्टम को रिस्टार्ट करेंगे, पर रिस्टार्ट करने से पहले जो हमारी जो सी ड्राइव है उसको हम रीनेम करेंगे। रीनेम हम इसलिए करेंगे ताकि हमें विंडो इंस्टॉल करते वक्त याद रहे कि हमारा सी ड्राइव कौन सा है। और सेफ्टी के लिए जो आपका डी ड्राइव या ई ड्राइव है आप उसको भी रीनेम कर सकते हैं अपना डाटा के अकॉर्डिंग। तो फिलहाल मैं अभी यहाँ पर विंडोज़ सी ड्राइव का रीनेम कर देता हूँ। तो इसके बाद हम अपने सिस्टम को रिस्टार्ट करेंगे। पेन ड्राइव हम अपने सिस्टम में लगी रहने देंगे। रिस्टार्ट करने के बाद हमारे सिस्टम की जो बूट मेन्यू की होती है उसको हम प्रेस करेंगे। सभी सिस्टम की अलग-अलग बूट मेन्यू होती है। फिलहाल मेरे सिस्टम में जैब्रोनिक का मदरबोर्ड लगा हुआ है तो इसका F11 है, तो मैं यहाँ पर F11 प्रेस करूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर बूट मेन्यू आ गया है ऑप्शन। यहाँ पर SSD के साथ मेरी पेन ड्राइव भी शो हो रही है, तो यहाँ पर मैं पेन ड्राइव को सिलेक्ट कर कर एंटर करूँगा। एंटर करने के बाद यहाँ पर हम प्रेस एनी की जो आ रहा है उस पर प्रेस कर कर हम अपनी पेन ड्राइव को बूट कराएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी पेन ड्राइव सक्सेसफुली बूट हो चुकी है। यहाँ पर विंडोज़ का आइकन आ गया है, विंडोज़ का जो, इसमें नेक्स्ट करेंगे, इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे। अगर आपके पास विंडो 11 की की है तो यहाँ पर आप की इंस्टॉल कर सकते हैं, अन्यथा आप यहाँ पर आई डोंट हैव की पर प्रेस कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इस पर प्रेस करता हूँ। इसके बाद यहाँ पर विंडो 11 के सभी वर्जन शो करेंगे। आपको जो भी वर्जन इंस्टॉल करना है सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर विंडो 11 प्रो को सिलेक्ट करूँगा और इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। एग्रीमेंट को एक्सेप्ट करेंगे चेक मार्क लगाकर, देन नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर दो ऑप्शन है, अपग्रेड और कस्टम। अपग्रेड सिस्टम तब यूज़ किया जाता है जब आपको विंडो 10 को सीधा 11 में अपग्रेड करना है बिना कोई डाटा लॉस किए हुए। अभी हमें यहाँ पे क्लीन विंडो 11 इंस्टॉल करना है 10 को हटाकर, तो यहाँ पर मैं कस्टम वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करूँगा, नेक्स्ट करूँगा। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरे सिस्टम की हार्ड ड्राइव के पार्टीशन है सभी यहाँ पर शो हो रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर डब्लू भी दिखाई दे रहा है जिसमें हमारी विंडो सी विंडो इंस्टॉल है, सी ड्राइव। उसके अलावा यहाँ पर जो फोर्टी एट जी बी लगभग है वो मेरा डेटा का पार्टीशन है। उसके साथ साथ यह एम बी में भी कुछ पार्टीशन है, सपोर्टिंग पार्टीशन होते हैं ये विंडोज़ के। तो इन सभी पार्टीशन को हम डिलीट कर देंगे सिवाय अपने डाटा वाले पार्टीशन के, क्योंकि इसमें हमारा डाटा है। या आप क्लीन विंडो भी इंस्टॉल कर सकते हैं ऑल पार्टीशन डिलीट कर कर, अगर आपका कोई डाटा इंपॉर्टेंट नहीं है। फिलहाल यहाँ पर मैं ओनली अपने डाटा ड्राइव को छोड़कर बाकी सभी पार्टीशन को डिलीट करूँगा। तो यहाँ पर मैं सबसे डाटा वाले से ऊपर का जो भी एम बी में पार्टीशन है, रिवर्स पार्टीशन, उसको डिलीट करता हूँ। उसके बाद डब्लू वाले पार्टीशन को जिस पे मेरी विंडो इंस्टॉल है उसको सिलेक्ट करके डिलीट करूँगा। उसके बाद सिस्टम पार्टीशन, इसको भी सिलेक्ट कर कर मैं डिलीट करूँगा।
डिलीट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर दो पार्टीशन दिखाएंगे, एक पे मेरा डाटा है और दूसरा है अनलोकेटेड स्पेस, यानी कि जिस पर हम विंडो इंस्टॉल करेंगे। मान लीजिए आपको आपका ड्राइव साइज़ ज़्यादा है तो आप इसमें से भी न्यू पे क्लिक करेंगे और इसमें से भी पार्टीशन निकाल सकते हैं। ये मैं तब के लिए बता रहा हूँ जो जब आपको क्लीन इंस्टॉलेशन करना हो कि पार्टीशन कैसे क्रिएट किए जाते हैं। तो अभी मैं डाटा वाले पार्टीशन को नहीं छेड़ूंगा, अनलोकेटेड वाले पार्टीशन को सिलेक्ट करूँगा और न्यू पे ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पर अपने डाटा का जो भी ड्राइव का साइज़ देना चाहते हैं यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। फिलहाल मैं इसको आधा साइज़ दे देता हूँ, लगभग तीस पैंतीस जी बी के आसपास का। यहाँ पर सेवन हटा के मैं फोर कर देता हूँ, लगभग forty three forty one G B के आसपास स्पेस हो जाएगा। इसके बाद जस्ट फोर लिखने के बाद अप्लाई कर देंगे, ओके कर देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक पार्टीशन क्रिएट हो गया है और एक अनलोकेटेड स्पेस दिखा रहा है, यानी कि इसको भी हम पार्टीशन क्रिएट कर सकते हैं। तो इसको सिलेक्ट करके हमने कर दिया। अब हमारे पास हो गए तीन ड्राइव, यानी कि तीन पार्टीशन। पर मुझे तीन पार्टीशन रखने नहीं है, ये सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए क्रिएट किया है। तो मैं वापस इन पार्टीशन को डिलीट कर देता हूँ सिलेक्ट करके, सिवाय अपने डाटा वाले पार्टीशन को। तो आपको याद रखना है कि अगर आपको डाटा सिस्टम में डाटा है तो उसको डिलीट नहीं करना है, उसको पहले ही माई कंप्यूटर में जाके रीनेम कर लेना है। तो मैं ऑल पार्टीशन डिलीट कर देता हूँ डाटा वाले पार्टीशन को छोड़कर। वापस सेम पोजीशन पे आ गए हम, अनलोकेटेड स्पेस। जस्ट मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हुआ क्या, इस पे हमारा विंडो 11 इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा सिस्टम का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। सिस्टम रिस्टार्ट होगा। आप यहाँ पर रिस्टार्ट होने के बाद चाहें तो आप अपनी बूटेबल पेन ड्राइव को निकाल भी सकते हैं या लगे रहने दे सकते हैं। विंडो 11 की वेलकम स्क्रीन हम देख सकते हैं। इसके बाद हम कंट्री या रीजन सेलेक्ट करेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट मैं यूनाइटेड स्टेट रहने देता हूँ। देन नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मैं इंग्लिश इंडिया सेलेक्ट करता हूँ। देन नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद स्किप कर देता हूँ कीबोर्ड लेआउट। यहाँ पर आप देख सकते हैं वाईफाई कनेक्ट करने के लिए बोल रहा है। अगर आपके सिस्टम में वाईफाई या एथरनेट है तो आप कनेक्ट कर सकते हैं, बट कनेक्ट करने से पहले आप ये बात जान लीजिए कि आपको माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट चाहिए होगा इसको प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए। अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट नहीं है तो आप इस प्रोसेस को ना करिए। इसके लिए मैं आपको एक दूसरा ऑप्शन बताता हूँ जिससे हम इस, इस मेथड को बाईपास कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कीबोर्ड पर प्रेस करेंगे, शिफ्ट का बटन प्रेस कर कर F10, जिससे कि हमारा कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा।
तो यहाँ पर हम एक कमांड टाइप करेंगे double O B E slash bypass N R O. इस कमांड को टाइप करने के बाद जस्ट हमें एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद हमारा सिस्टम रिस्टार्ट हो जाएगा। रिस्टार्ट होने के बाद यहाँ पर अगेन वेलकम स्क्रीन आएगी। यहाँ पर हम रीजन सेलेक्ट करेंगे United State, next, English India को सिलेक्ट करेंगे, देन नेक्स्ट। यहाँ पर कीबोर्ड लेआउट को स्किप करेंगे। देख सकते हैं आपके पर अगेन वाईफाई का ऑप्शन आ गया, बट इसके साथ साथ यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है डोंट हैव इंटरनेट, इस ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद ही हमें कंटिन्यू विद लिमिट लिमिटेड सेटअप पर हमें क्लिक करेंगे। इसके बाद हम अपने कंप्यूटर का ना, नाम देंगे यहाँ पर, देन नेक्स्ट करेंगे, अगेन नेक्स्ट करेंगे, पासवर्ड के लिए पूछ रहा है। इसके बाद यहाँ पर ये कुछ प्राइवेसी सेटिंग के लिए पूछ रहा है, तो यहाँ पर मैं सभी सेटिंग को ऑफ कर देता हूँ। उसके बाद जस्ट नेक्स्ट करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी विंडो 11 सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। इसके साथ ही हम चेक करेंगे अपने डी ड्राइव का डाटा कि हमारा डी ड्राइव का डाटा सेव है या नहीं। तो यहाँ पर अगेन दिस पीसी पे जाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा एक पेन ड्राइव भी शो कर रही है, साथ के साथ हमारे एक ड्राइव शो कर रही है जिसमें हमारा डाटा था, आईएसओ फाइल और रूफस वगैरह जो भी था। इसके साथ ही हम चेक करेंगे अपने सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन, ताकि मैं आपको अगेन चेक करा दूं कि ये सिस्टम अनसपोर्टेड विंडो 11 के लिए था, I three second generation, eight G B RAM और इसमें हमने इंस्टॉल करी है विंडो 11 प्रो। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का घंटा प्रेस करना ना भूलें। Thank you.